डॉक्टर सहब क्या मैं चस्मा लगा कर पढ़ सकता हूँ हाँ हाँ बिल्कुल पढ़ सकते हो तब तो ठीक है नहीं तो अनपढ़ आदमी की जिन्दगी भी कोई जिन्दगी होती है ओए धोबी एक तो ने मेरी कमीज गुम कर दी उपर से धुलाई के पैसे माँग रहा है साहब इसमें मेरी कोई गलती नहीं है मैंने तो आपकी कमीज धुल कर रखी थी और वो धुलने के बाद गुम हो गई पापा आपकी दाल सेब बेटा कितनी बार कहा है खाते वक्त बात नहीं करनी चाहिए चुप चाप खाना खाओ ठीक है पापा अब बताओ बेटा उस वक्त तुम क्या कह रहे थे पापा मैं तो सिर्फ इतना कह रहा था आपकी दाल में मख़्ी गिर गई है अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें कॉमेंट करें और चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लें साथी बेल आइकन को भी दबा दें